बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब Paper Hacker में। मैं Suraj Raj और आज की वीडियो देखने वाले जो भी छात्र BA 2nd semester में हैं उनके लिए हम Sociology का पेपर लेके आए हैं। Sociology के पेपर आप देख लीजिए ध्यान से। Sociology का पेपर है जो 2022 में आपके पेपर होने वाले हैं उसकी बात करने वाले हैं। और ये 17 से 18 क्वेश्चन याद करके आप ला सकते हैं 85% प्लस। जी हाँ, 85% प्लस आप लाएंगे और 85% प्लस मतलब कि आप 2022 के टॉपर बनने वाले हो। 2022 के क्या बनने वाले हो बेटा? टॉपर। और इसके नोट्स को आप डाउनलोड करना चाहते हैं जिनके MCQ क्वेश्चन हो रहे हैं वो सारे नोट्स हमारे डाउनलोड कर सकते हैं। Paper hacker डॉट इन एक वेबसाइट है, हमारी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, उस पर आप टच करेंगे और हमारे नोट्सों को डाउनलोड कर लेंगे बड़े आसानी से। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। और आपको नोट्स फ्री में भी प्रोवाइड करा रहे हैं, आप जाके हमारे नोट्सों को डाउनलोड कर सकते हैं। कोई दिक्कत है तो आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं। और देखिए आज हम बात करने वाले हैं अपने ही एक ऐसे टॉपिक के बारे में Sociology के, जो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। मैं इनमें से बहुत सारे क्वेश्चनों को क्लोज कराऊंगा, मतलब कि काट दूंगा, बाकी कुछ ऐसे क्वेश्चन दूंगा जो आपके पेपर में छप रहे हैं। तो आप जिन जिन छात्रों के पेपर अभी हाल ही में हो रहे हैं, 2022 में पेपर स्टार्ट हो गए, जुलाई अगस्त में जो भी पेपर होंगे या फिर जुलाई अगस्त सितंबर में, तो उन सभी छात्रों को ध्यान से सुन लेना है और इन क्वेश्चनों को और याद करके रट के जाना है। मैं आपसे वादा करता हूं कि आपको फेल नहीं होने दूंगा, चाहे कुछ भी हो जाए। समझ रहे हैं ना? तो Paper Hacker पर आपको विश्वास करना है और इन क्वेश्चनों को रट के जाना है, रट रट के जाना है। सही है, चलो स्टार्टिंग करते हैं फटाफट वीडियो को। अपने नोट्स को ओपन कर लीजिए। यदि आपके पास नोट्स नहीं है तो आप हमारे नोट्सों को डाउनलोड कर लीजिए। नोट्स को डाउनलोड करने के लिए आपको Paper Hacker वेबसाइट पर जाना होगा और डाउनलोड कर लेना होगा। अब ध्यान से देख लीजिएगा, हमारा बात करने वाले हैं, पहला क्वेश्चन आपके सामने है। पहला क्वेश्चन है, यदि आपको नोट्स को डाउनलोड करने की मैं विधि आपको सिंपल बता देता हूँ, गूगल पर चले जाइए और Paper Hacker सर्च कर लीजिए। ठीक है, Paper Hacker, आप देखिए Paper hacker dot in search करेंगे, इस तरीके से वेबसाइट खुलेगी। Paper Hacker के होम पेज पर चले जाइएगा। होम पेज पर जाने के बाद में आप देख सकते हैं नीचे आप जाएंगे, इस तरीके से हमारी वेबसाइट खुलेगी। और नीचे जाने के बाद में जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं, यहाँ लिखा है BA 1st semester, यहाँ लिखा है BA 2nd semester, यहाँ लिखा है B.Com, यहाँ लिखा है BA 2nd semester. आप BA 2nd semester के स्टूडेंट हैं, आप यहाँ पर टच करना है और टच करने के बाद में आप देखेंगे ये सारे आपके नोट्सों के लिंक देखो यहाँ दे रखा है, नोट्स PDF download link. आप यहाँ देख सकते हैं सारे नोट्सों के लिंक आपको यहाँ मिल जाते हैं और आप यहाँ से नोट्सों को डाउनलोड कर पाएंगे। यहाँ ऑल सब्जेक्ट वीडियो, यहाँ आपके वीडियो सारी मिलेंगी। आप यहाँ जब टच करेंगे तो उसकी आपको वीडियोस मिल जाएंगी। तो इस तरीके से हमने सारे मेंशन किए हैं, आप अच्छे तरीके से तैयारी कर सकते हैं बेहतरीन और अपने नोट्सों को डाउनलोड कर सकते हैं। चलो अब स्टार्टिंग करते हैं हम लोग अपने इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों की। तो यहाँ देख सकते हैं कि पहला क्वेश्चन दे रखा है कि गाँव का तात्पर्य क्या होता है, मतलब विलेज कहते किसे हैं और उसकी विशेषता, उनके कारणों के बारे में, उनके प्रकारों के बारे में बताना है। जैसे कि आप जानते हैं, एक मैं आपको सिंपल तरीके से बता दूं, विलेज, विलेज जैसे कि हमारा गांव, उसकी विशेषता क्या होती है, तो खुली हवा मिलती है हमें, ठीक है ना, ऐसी चीज़ें हमें लिखनी होती है। वहाँ प्रदूषण बहुत कम होता है, ये उसकी विशेषताएं हैं, तो वो चीज़ आपको यहाँ बताना होता है। ठीक है, प्रकार, कितने प्रकार के विलेज होते हैं, तो कुछ एक टाउन एरिया जिसे कह सकते हैं, बहुत सारे विलेज होते हैं, वो चीज़ हमको यहाँ देखना है, मेंशन करना है। ठीक है, जैसे आपकी बुक में दे रखा है, आप पढ़ लेना एक बार, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है और ये क्वेश्चन लॉन्ग में पूछा जाएगा जब ये सब कुछ एक साथ पूछेगा। तो यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया कि भारतीय समाज में ग्रामीण न, कह सकते हैं नगरीय जो संपर्क है वो आपको बताना है।
ठीक है, मतलब कि भारतीय जो समाज है हमारा उसमें ग्रामीण नगरीय संपर्क, उसके बारे में आपको बता देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कस्बा किसे कहते हैं, कस्बा टाउन किसे कहते हैं, कस्बा किसे कहा जाता है, इसकी विशेषता, और नगर किसे कहा जाता है, उसकी विशेषता, उसकी अवधारणा के बारे में। देखो गांव, कस्बा और नगर, इन तीनों के बारे में अच्छे तरीके से पढ़ लेना है। और साथ ही साथ ये देखना है कि राष्ट्रीय एकीकरण किसे कहते हैं, ये क्वेश्चन पर टिक लगा लो, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। भारत विद्या राष्ट्रीय मूलभूत के मौलिक संबंधित कार्यक्रम, इसको छोड़ दीजिएगा। नीचे आप जाएंगे, नीचे क्वेश्चन देखिए, भारत में भाषाई विविधता के बारे में आप याद करके जाएंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। और भाषा की उत्पत्ति कैसे हुई थी, भाषा की उत्पत्ति कैसे हुई थी, ये क्वेश्चन आप याद करके जाएंगे। यहाँ बोला गया है धार्मिक विश्वास क्या होता है, धार्मिक विश्वास क्या होता है, और यहाँ कह रहा है विश्वासों का हिंदू जीवन पर क्या महत्व पड़ा है। जो धार्मिक विश्वास है उन विश्वासों का हिंदू लोगों पर, हिंदू जीवन पर क्या विश्वास पड़ा है वो आप देखेंगे। और जाति की परिभाषा, जाति किसे कहते हैं, जाति की विशेषता के साथ में देखेंगे। और जाति प्रथा क्या होती है, जाति क्या होती है और जाति प्रथा क्या होती है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप एक बार पढ़ के जाएंगे, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, रट के जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारतीय सामाजिक संरचना क्या है, भारतीय सामाजिक संरचना और उनके लक्षणों के बारे में आपको देखना है, सोशल स्ट्रक्चर क्या होता है वो आप देखेंगे। भारत में धार्मिक धार्मिक विविधताओं का वर्णन करना है, तो भारत में जो धार्मिक विविधताएं हैं, विविधता का मतलब होता है अलग अलग, जैसे कि मुस्लिम है, हिंदू है, तो ये चीजें हैं, ठीक है, सिख है, तो उसके अलग अलग धर्म है, तो धार्मिक विविधताओं के बारे में आपको बता देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन संस्कृति, संस्कृति से हम कल्चर कहते हैं, ठीक है। पर्यावरण, पर्यावरण का जो निर्मित भाग है वो इसकी विशेषता बताइए, मतलब संस्कृत पर्यावरण का एक निर्मित भाग है, ठीक है, तो उसके निर्मित भाग है, उसके विशेषता के बारे में आपको याद कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे बोला गया है संयुक्त परिवार क्या होता है, जॉइंट परिवार, फैमिली, तो आप जानते हैं जिसमें हमारे मान लीजिए हम चार भाई पांच भाई जो भी हो आपके, ठीक है, और उसमें क्या हुआ आप सब लोग साझे में हैं, तो एक ज्वाइंट फैमिली कहलाती है, संयुक्त परिवार कहलाता है। और संयुक्त परिवार का कार्य क्या होता है वो आपको यहाँ एक्सप्लेन कर देना है। भारतीय जनजाति का वर्गीकरण कर देना है, उनकी समस्याएं क्या है, जनजाति कौन सी है भारत में, उनका क्लासिफिकेशन करना है, मतलब वर्गीकरण करना है, उसकी विशेषता बतानी है, समस्या देखनी है। मुस्लिम विवाह की अवधारणा, मतलब मुस्लिम विवाह कैसे करता है, और साथ ही साथ हिंदू विवाह, इन दो उन पर निबंध लिखिए, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। विवाह क्या होता है, हिंदू विवाह और मुस्लिम विवाह, इन दोनों के बारे में बता देना है, ठीक है। और यहाँ कह रहा है धर्म, धर्म या फिर जो रिलीजन होता है वो आपको बताया, छोड़ दीजिए। सामाजिक वर्ग किसे कहते हैं, सामाजिक वर्ग, ठीक है, सोशल क्लास के बारे में आपको देख लेना है, सामाजिक वर्ग कैसे कहते हैं, उसकी विशेषता के बारे में बताना है। नगरीय औद्योगिक वर्ग, उनकी अवधारणा, नगरीय औद्योगिक वर्ग, उनकी अवधारणा के बारे में याद करना है। दलित क्या अंश होता है, दलित लोगों के बारे में जानते हैं, दलित के अभिप्राय क्या होते हैं, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपकी अवधारणा, दलित बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। और अन्य पिछड़ा वर्ग, अन्य पिछड़े वर्ग में जो लोग आते हैं उनके बारे में आपको याद कर लेना, पिछड़े वर्गों के बारे में आपको याद कर लेना है, ठीक है। भारतीय हिंदू समाज की महिलाओं की सामाजिक स्थिति के बारे में आपको देख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत की जनजाति नीति, देखो जनसंख्या नीति क्या है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, भारत की जनसंख्या नीति के बारे में आपको देख लेना है।
और भारत हिंदू समाज में महिलाओं की स्थिति, देखो ये वह हिंदुओं की जो महिलाएं हैं उनकी स्थिति क्या है समाज में, उस स्थितियों के बारे में आपको देख लेना है, ठीक है, ठीक है। तो याद रखना सोशल कंडीशन ऑफ वुमेन, इसको आप देखेंगे सही से। जनसंख्या, देखो भारत की जनसंख्या नीति क्या है, उसके कारण क्या है, ठीक है, इसको देखेंगे। जनसंख्या के कारक, जनसंख्यात्मक कारक क्या है और जनसंख्या किस तरीके से हम नियंत्रण करेंगे, वो क्वेश्चन बनता है। और यहाँ बोला गया है माल्थस का जनसंख्या सिद्धांत के बारे में पढ़ के जाना। राष्ट्रीय एकीकरण ऊपर बता चुका हूँ, इसको छोड़ दीजिए, ये भी छोड़ दीजिए, ठीक है। क्षेत्रवाद को भी छोड़ दीजिए और क्षेत्रीयता की अवधारणा इसको छोड़ दीजिएगा। नीचे हम जाएंगे, नक्सलवाद आप देखेंगे, नक्सलवाद किसे कहते हैं, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जाति एक बंद वर्ग है, बंद वर्ग क्यों है, ये आपसे पूछा गया, जाति एक बंद वर्ग क्यों है, इसके बारे में आपको बता देना है। और आ, कह सकते हैं प्रसुप्ता का अर्थ क्या होता है, इसके बारे में पढ़ जाना। बस इतने क्वेश्चन पढ़ के जाना है। और आप 2022 में अभी देखेंगे, आप पेपर जो होने वाला है उसमें आप टॉपर के लिस्ट में आएंगे, 85% प्लस, मतलब कि 2022 के टॉपर की लिस्ट में आने वाले हैं। टॉप 10 में आप आएंगे, टॉप 10 में, टॉप 10 में आपका नाम आने वाला है। इतने क्वेश्चन आपने पढ़ लिए तो बस, इसके अलावा कुछ और मत पढ़ना, बहुत हो जाते हैं क्वेश्चन, बहुत जिसे कहते हैं, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, दोस्तों को शेयर कर देना। बाकी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों। एक नई वीडियो के साथ में history, zoology, botany, chemistry, BA, BSc सबके लिए हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे रहे हैं। आपका भाई बहन कोई भी उन्हें सबको बता दो। Thank you.